हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए मई 2022 की Love Tarot Reading. और अभी मैं आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप personal session चाहते हैं या फिर किसी भी रीज़न के लिए मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं, आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा। और हो सकता है देखिए जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो जाए क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है, लेकिन अगर आप व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो आपको जवाब ज़रूर मिलेगा और आप अपना personal session भी बुक करा सकते हैं। और देखिए कॉन्टैक्ट नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मेंशन है, उसी पे ही आप व्हाट्सएप कॉल और मैसेज मुझे कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं मई 2022 की Love Tarot Reading. तो चलिए वर्गोस आप लोगों के लिए देखें कि मई 2022 में आपकी लव लाइफ़ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं वर्गोज, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं the star reverse and happiness is to love. और ये कार्ड्स कहते हैं कि कुछ टाइम से या मई स्टार्टिंग में एक प्यार मोहब्बत आप अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं। कहीं आपको ऐसे लग सकता है कि आपके Partner की ही वजह से हर खुशी, हर जॉय आपकी लाइफ में है, या फिर मैं कह सकती हूँ कि अपनी हर खुशी, अपनी हर जॉय के लिए आप अपने Partner के ऊपर डिपेंडेंट हो रहे हैं। आप उनके साथ टुगेदरनेस चाह रहे हैं, कंपेनियनशिप चाह रहे हैं। कुछ वर्गोस के लिए हो सकता है कि कोई चीज़ सेलिब्रेट करना चाह रहे हैं या फिर हमेशा के लिए उनका साथ भी चाहते हुए दिख रहे हैं। लेकिन देखिए सरफेस लेवल के लिए द स्टार रिवर्स का कार्ड कहता है कि किसी चीज़ को लेकर एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड भी रह रहा है, आप उम्मीद खोते हुए दिख रहे हैं, आप कहीं डायरेक्शनलेस महसूस कर रहे हैं जहाँ पे आपको समझ नहीं आ रहा है कि कैसे आप चीज़ों को डील करें। और कहीं देखिए एक क्लैरिटी आप लाना चाह रहे हैं लेकिन नहीं ला पा रहे हैं। और देखिए शायद इसीलिए यहाँ पे क्रूसिबल का कार्ड कहता है कि साथ होते हुए भी एक दूरी आप महसूस कर रहे हैं। देखिए इस कार्ड को भी जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, इसमें दो बर्ड्स हैं, दोनों साथ में हैं लेकिन एक बर्ड पिंजरे में है। और इसी तरीके से हो सकता है कि आप दोनों में से कोई एक अपने ही किसी बिलीफ सिस्टम या फिर सोसाइटी, रिलीजन, फैमिली या कोई भी चीज़ हो सकती है, उसी की ही रिस्ट्रिक्शंस और लिमिटेशंस में है, या मैं कह सकती हूँ कि अपना ही एक पिंजरा बनाया हुआ है जिसकी वजह से एक यूनियन नहीं हो पा रहा है। और देखिए ये बर्ड भी अगर पिंजरे से बाहर निकल पाए तो दोनों साथ में हो सकती हैं, और कुछ ऐसा ही आप भी मन ही मन चाहते हुए या फिर सोचते हुए दिख रहे हैं। और देखिए यहाँ पे सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि पास्ट की चीज़ों पे आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं या उनके बारे में ज़्यादा सोच रहे हैं, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो यहाँ पे सब वर्गोस के लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर कर सकता है। कुछ के लिए हो सकता है कि करंट Partner के साथ जो भी अच्छे पल आपने बिताए, जो भी अच्छी मेमोरीज़ आपकी हैं, आप उनको बहुत ज़्यादा मिड मई में या फिर मई मंथ में याद कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है पास्ट का कोई Relationship है, पास्ट का कोई इंसान है, पास्ट की कोई जगह है, पास्ट की कोई इवेंट, पास्ट का कोई सिचुएशन है। अगेन कोई भी पास्ट की चीज़ पे आप बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा उन्हीं चीज़ों को आप याद कर रहे हैं, और शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी द मून का कार्ड कहता है बहुत एक कंफ्यूजन रह रही है। अगेन देखिए ये कार्ड भी कहता है कि आपको समझ में नहीं आ रहा कि आप क्या करें, कैसे चीज़ों को डील करें, डायरेक्शनलेस महसूस कर रहे हैं, एक ब्लैंक एनर्जीज में भी रहते हुए दिख रहे हैं, और इसी वजह से एक फियर, एक इनसिक्योरिटी भी कहीं एंड में या मई मंथ में आप लोगों के लिए वो गुजर रह रही है। और देखिए यहाँ पे यूनिकनेस का कार्ड कहता है मन ही मन आपको ऐसा लग रहा है कि भाई आपके Partner सबसे अलग हैं, ये Relationship सबसे अलग है, आप इस Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं, चीज़ों को बेटर करना चाहते हैं, लेकिन फिर से मैं कहूँगी कि एक डायरेक्शन आप नहीं देख पा रहे हैं, कहीं एक यू नो कंफ्यूजन इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड रहती हुई दिख रही है। और अब देखते हैं वर्गोस के आपके Partner की क्या एनर्जीज़ हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं falling in love and four of wands. और ये कार्ड्स कहते हैं कि आपके Partner भी कहीं मन ही मन बहुत एक प्यार मोहब्बत आपके लिए महसूस कर रहे हैं, और शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी एक टुगेदरनेस आपके साथ चाह रहे हैं, एक कंपेनियनशिप आपके साथ चाह रहे हैं। और देखिए थोड़ा-थोड़ा ये सब वर्गोस के Partner के लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ वर्गोस के Partner के लिए हो सकता है कि आपके साथ मैरिज चाह रहे हैं, एंगेजमेंट चाह रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है लिव इन चाह रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है डेट पे जाना चाह रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है वेकेशन पे जाना चाह रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत इंटरेक्शंस आपके साथ चाह रहे हैं, बहुत ज़्यादा आपके साथ you know quality time spend करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। तो फिर से मैं कहूँगी थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफ़र कर सकता है, लेकिन ब्रॉडली स्पीकिंग एक टुगेदरनेस, एक कंपेनियनशिप चाह रहे हैं। उसी से ही रिलेटेड मई स्टार्टिंग में हो सकता है कि वो कुछ एक्शन इनिशिएटिव्स भी लें, लेकिन देखिए यहाँ पे क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है साथ ही साथ बहुत लॉजिकली भी या तो वो ही चीज़ों को डील कर रहे हैं या फिर वर्गोज आपके Partner की लाइफ में कोई इंसान है जो बहुत कंट्रोलिंग है, बहुत इंटरफेयरिंग है और उनकी वजह से जिस तरीके से आपके Partner एक टुगेदरनेस चाह रहे हैं उस तरीके से नहीं हो पा रही है या फिर उस तरीके से वो एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे हैं। और इसीलिए देखिए यहाँ पे बिट्रेइंग जेलसी का कार्ड कहता है कि एक उदासी, एक मायूसी भी मन ही मन महसूस करते हुए दिख रहे हैं। देखिए यहाँ पे फुलनेस का कार्ड भी कहीं टुगेदरनेस की बात करता है, कहीं हमेशा के लिए एक दूसरे का साथ चाहने की बात करता है। जैसे कि अगेन देखिए इस कार्ड में आप देख पा रहे हैं दो बर्ड्स आसमान में उड़ रही हैं, तो वो भी आपके साथ खुले आसमान में उड़ना चाह रहे हैं। लेकिन फिर से देखिए यहाँ पर एस ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि या तो प्रैक्टिकल कॉन्क्रीट स्टेप्स लेना चाह रहे हैं, नहीं ले रहे हैं, या फिर ओवर प्रैक्टिकल ओवर रियलिस्टिक हो रहे हैं, या फिर देखिए मैं कहूँगी कि एक बिगनिंग करना चाह रहे हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं। और अब देखते हैं वर्गोज़ की मई मंथ में क्या हो रहा है। देखिए मई मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है नाइट ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स। और मैंने हमेशा कहा है नाइट स्टारों में मूवमेंट की बात करते हैं, शिफ्ट की बात करते हैं, क्योंकि ये कार्ड यहाँ पे रिवर्स है तो इसी से रिलेटेड कुछ इश्यूज, कुछ मसले इस Relationship में रह रहे हैं। फिर से देखिए ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए ये मसले, ये इश्यूज डिफ़र कर सकते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि सिंपली वर्गोज आप या आपके Partner ट्रैवल करना चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड मसले हो रहे हैं, डिलेज हो रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि अगेन एक मूवमेंट चाह रहे हैं। ये मूवमेंट भी सबके लिए डिफ़र करेगी। कुछ वर्गोज़ और उनके Partner हो सकता है एक दूसरे के साथ यू नो आगे बढ़ना चाह रहे हैं लेकिन नहीं बढ़ पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि इस Relationship को किसी लेवल पे एंड करके अकेले आगे बढ़ना चाह रहे हैं लेकिन ऐसा भी नहीं कर पा रहे हैं। तो फिर से देखिए मूवमेंट से रिलेटेड कुछ इश्यूज़ हैं और इसी वजह से या फिर अदरवाइज़ भी एक एंग्शियस एनर्जीज रह रही हैं, एक रेस्टलेसनेस है। कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत इम्पल्सिव होना चाह रहे हैं, किसी चीज़ को लेकर जल्दबाजी भी करना चाह रहे हैं। हालांकि देखिए डीपर लेवल के लिए इंटीमेसी का कार्ड कहता है कि आप दोनों को ही ऐसा लग रहा है कि भाई बहुत जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, स्लोली एंड ग्रेजुअली ही आगे बढ़ना चाहिए। और देखिए कहीं मिड मई के बाद से यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट्री, सॉलिडिट्री एंड फेवर के कार्ड्स कहते हैं कि आप दोनों की बॉन्डिंग बहुत स्ट्रांग हो रही है। इसके बावजूद कि आप दोनों की क्या एनर्जीज़ हैं, कहीं यू नो एक टुगेदरनेस भी किसी लेवल पे रह रही है। बहुत एक अगेन मैं कहूँगी ये Relationship स्ट्रांग होता हुआ दिख रहा है, एक एंथुजियाज्म आ रहा है, एक एक्साइटमेंट आ रही है, हाई एनर्जी लेवल्स भी इस Relationship में रहते हुए दिख रहे हैं। लेकिन देखिए यहाँ पे queen of cups and king of swords के कार्ड्स एक दो चीज़ें कहते हैं। सरफेस लेवल पे हो सकता है कि मिड मे में बहुत इमोशनल चीज़ों को लेकर आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक हो रहे हैं, मूड स्विंग्स हो रहे हैं, लेकिन एंड में में जो भी हो रहा है उसी का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर लॉजिकली आप दोनों चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं, एक स्ट्रेटेजी बना रहे हैं, यू नो चीज़ों को प्लान कर रहे हैं। या फिर हो सकता है कि जो फीमेल हैं वो बहुत इमोशनल हो रही हैं, बहुत सेंटिमेंटल हो रही हैं, मूड स्विंग्स हो रहे हैं, और जो भी मेल हैं वो बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं। या फिर देखिए फिर से मैं कहूँगी मिड मे में इमोशनल आप लोग चीज़ों को लेकर ज़्यादा हो रहे हैं और एंड मे में कहीं लॉजिकली आप लोग चीज़ों को ज़्यादा डील कर रहे हैं। और देखिए फिर से ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफ़र करेगा, लेकिन ब्रॉडली स्पीकिंग देखिए मई स्टार्टिंग में सरफेस लेवल पे आप लोग जल्दबाजी किसी चीज़ को लेकर करना चाह रहे हैं, लेकिन मन ही मन इस चीज़ का एहसास है कि भाई धीरे धीरे आराम आराम से आगे बढ़ना है। एक इंटीमेसी चाह रहे हैं, क्लोजनेस चाह रहे हैं और कहीं देखिए मूवमेंट भी चाह रहे हैं, लेकिन उसी से रिलेटेड इश्यूज़ हो रहे हैं। और कहीं देखिए इमोशनल मिड मे में हो रहे हैं, एंड मे में लॉजिकल हो रहे हैं, लेकिन जो भी सरफेस लेवल के लिए हो, डीपर लेवल के लिए आप लोगों का बॉन्ड बहुत स्ट्रांग हो रहा है। एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट भी मिड मे के बाद इस Relationship में रहता हुआ दिख रहा है। तो ये था वर्गोज़ आप लोगों के लिए मई 2022 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।